दोस्तों, आज GST पोर्टल पर एक नई एडवाइजरी आई है। ये एडवाइजरी किन टैक्स पेयर्स पर एप्लीकेबल है? एडवाइजरी है time limit for reporting invoices on the IRP portal. तो यहाँ पे जो बताया गया है कि it is to inform you that government के द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि एक टाइम लिमिट लगाई जाए ओल्ड इनवॉइसेस को रिपोर्ट करने के लिए on the e invoice portal. ठीक है, तो अब ये जो टाइम लिमिट लगाई जाएगी कि आप कब तक ओल्ड इनवॉइसेस रिपोर्ट कर सकते हैं, ये उन टैक्स पेयर्स के लिए लागू होगी जिनका एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर अभी फ़िलहाल ग्रेटर देन है हंड्रेड करोड़ से। To ensure timely compliances, taxpayers in this category will not be allowed to report invoices older than 30 days on the date of reporting. तो यानी कि 30 दिन पुराने इनवॉइस रिपोर्ट नहीं किए जाएँगे। तो इन कैटेगरीज के टैक्स पेयर्स को जिनका annual aggregate turnover greater than 100 crore है, उनको अलाउ नहीं किया जाएगा। प्लीज़ नोट दैट कि ये जो रिस्ट्रिक्शन है that will apply to all the documents type, सभी डॉक्यूमेंट्स पर एप्लीकेबल रहेगी ये रिस्ट्रिक्शन, चाहे वो आपके इनवॉइस हैं, क्रेडिट नोट है, डेबिट नोट है, जिनके लिए भी आपको आईआरएन जनरेट करना होता है, उन सभी पर ये टाइम लिमिट एप्लीकेबल हो जाएगी। एग्जाम्पल के द्वारा भी समझाया गया है, अगर आपकी इनवॉइस की डेट एक नवंबर है तो आप इसे 30 नवंबर के बाद रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, दिस वैलिडेशन बिल्ट जो होगी इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर, दैट विल डिसअलाउ कर देंगे वो यूज़र को for reporting the invoice after thirty days window. तो टैक्स पेयर को ये इंश्योर करना है कि वो अपने जो इनवॉइस हैं वो इस तीस दिन की टाइम लिमिट के अंदर ही रिपोर्ट कर लें, अदरवाइज पोर्टल आपको अलाउ नहीं करेगा। इसके बाद क्लैरिफाई ये भी किया गया है, there is no such reporting restriction on tax payers जिनका एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर अभी as of now less than hundred crore है, उनके ऊपर किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। In order to provide sufficient time for the tax payer कि वो इस रिक्वायरमेंट से कंप्लाई कर सकें, which may require changes to your system में भी चेंजेस करने पड़ सकते हैं, तो ये इम्प्लीमेंट की जा रही है रिस्ट्रिक्शन एक नवंबर 2023 से। ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट अपडेट है, इसे शेयर कीजिएगा।